दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में और आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपसे बात करूंगा विटामिन B12 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको सरल भाषा में पूरी जानकारी देने वाला हूँ विटामिन B12 के बारे में कि विटामिन B12 क्या होता है, इसके फंक्शन क्या होते हैं, कितनी मात्रा में ज़रूरत होती है, इसके वेजिटेरियन सोर्स कौन से हैं, इसके नॉन वेजिटेरियन सोर्स कौन से हैं और मार्केट में सबसे विटामिन B12 का बेस्ट सप्लीमेंट्स कौन सा है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं विटामिन B12 के बारे में कि आखिरकार वो होता क्या है। तो देखिए, विटामिन B12 को cobalamin भी कहा जाता है साइंटिफिक लैंग्वेज में। टोटल विटामिन बी जो है वो आठ होते हैं और ये उन आठ में से एक है और उन आठ बी विटामिन्स को b complex भी कहते हैं। अगर वो टोटल जो विटामिन्स होते हैं आठ, उन सबको मिला के b complex के नाम से भी जाना जाता है और ये हमारे बॉडी में काफ़ी ज़रूरी होते हैं। सारे के सारे विटामिन बी जो है वो वाटर सॉल्युबल होते हैं और उन्हें हमारी जो बॉडी है वो स्टोर करके नहीं रख सकती हैं और वो मूत्र मार्ग से निकल जाते हैं। लेकिन B12 एक ऐसा विटामिन है जिसे हमारा लीवर जो है वो स्टोर करके रख सकता है और ये काफ़ी अच्छी बात है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि विटामिन B12 के फंक्शन क्या है, आखिरकार हमारे बॉडी में वो क्यों इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, विटामिन B12 हमारी कोशिकाओं में पाए जाने वाले जीन यानी कि डीएनए को बनाने और उनकी मरम्मत में सहायता करता है। ये स्पाइनल कॉर्ड और नर्वस के कुछ तत्वों की रचना में भी सहायक होता है और nerve damage से बचाता है। ये ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है। एक स्टडी ने ये साबित किया है कि अगर आपकी बॉडी में B12 की कमी है तो आप अल्जाइमर के शिकार हो सकते हैं और ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें आप बार-बार भूल जाते हैं। इसके अलावा ये बॉडी को एनर्जी देता है और इसे सेल्स का फूड भी माना गया है और ये हमारे बॉडी को पूरा दिन एनर्जेटिक रखता है। B12 जो है वो मूड को सुधारता है और यंग रहने का एहसास भी दिलाता है क्योंकि ये सेरोटोनिन हार्मोन को बढ़ावा देता है और अगर आपके शरीर में सेरोटोनिन हार्मोन है वो एक ऐसा हार्मोन है जो हमें खुशी देता है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि अगर हमारे शरीर में B12 की कमी है तो हमारे बॉडी में क्या-क्या डेफिशिएंसी से क्या-क्या हो सकता है। तो देखिए, आपको खून की कमी हो सकती है यानी कि anaemia हो सकता है, आप थकान महसूस कर सकते हैं, डिप्रेशन में जा सकते हैं, आपके जो हाथ पैर है वो सुन्न हो सकते हैं, सांस लेने में दिक्कत आ सकती है, याददाश्त में कमी आ सकती है, एकाग्रता में कमी आती है, हृदय की असामान्य धड़कन हो जाती है, भूख में भी कमी आती है, इसके अलावा इंडाइजेशन भी होता है। तो ये तो ये था कि इसकी कमी से हमको क्या होता है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि विटामिन B12 daily recommendation के हिसाब से कितना लेना चाहिए और उसकी ज़रूरत कितनी होती है।
तो देखिए, जन्म से लेकर 12 महीने का जो बच्चा होता है यानी कि जो इन्फेंट्स होते हैं उन्हें 0.5 माइक्रोग्राम की ज़रूरत होती है। एमसीजी एमसीजी यानी माइक्रोग्राम होता है। बच्चे जो एक साल से लेकर आठ साल के हैं उन्हें 1.0 एमसीजी चाहिए। बच्चे जो 9 से 13 साल के हैं उन्हें 1.8 एमसीजी और जो 14 साल के ऊपर कोई भी है, चाहे वो बड़ा पुरुष है, बुजुर्ग है, 100 साल का है, कोई भी है, उसे 2.4 माइक्रोग्राम चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसके वेजिटेरियन सोर्स कौन से हैं। तो देखिए, 250 ग्राम दही में मिलता है 1.4 माइक्रोग्राम। लो फैट मिल्क अगर आप 250 ml दूध लेते हैं तो 1.2 mcg मिल जाता है। इसके अलावा 250 ग्राम चीज़ लेते हैं तो 1.1 mcg मिलता है और 30 ग्राम अगर आप स्विस चीज़ लेते हैं तो 1.0 mcg मिलता है। यहाँ पर देखा जाए तो अगर आप दूध के बड़े दो ग्लास पीते हैं तो 2.4 mcg microgram यानी कि mcg यानी कि माइक्रोग्राम होता है, वो डेली रिकमेंडेशन के हिसाब से आपको मिल जाता है। बात करते हैं यहाँ पर नॉन वेजिटेरियन सोर्स के बारे में तो 100 ग्राम सार्डाइन फिश में 7.0 mcg मिलता है, जो कि डेली रिकमेंडेशन के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है। 100 ग्राम मटन में मिलता है 3.0 mcg, 100 ग्राम सालमन फिश में मिलता है 2.8 mcg और दो बड़े जो अंडे होते हैं उसमें 1.2 mcg मिलता है। यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आप नॉन वेजिटेरियन नहीं है और मार्केट में जो सप्लीमेंट्स आते हैं उन्हें आप लेना चाहते हैं तो देखिए Multivitamin कोई भी सप्लीमेंट्स आती है उसमें B12 मिल जाता है। ये जो B12 है वो इंजेक्शन फॉर्म में भी अवेलेबल होता है। इसके अलावा ये च्यूएबल टैबलेट में भी अवेलेबल होता है। अगर आप बेस्ट क्वालिटी की B12 supplements लेना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, आप उसको वहां से परचेस कर सकते हैं।